नमस्कार मित्रों, तीन विश्वविद्यालयों से पीएचडी और MPhil Admission की सूचना है। पहला विश्वविद्यालय है Jadavpur University. आप यहाँ पे अपने विंडो में देख पा रहे हैं, यहाँ पे MPhil Admission के लिए अधिसूचना जारी हुई है। ये आप देख सकते हैं। आप नोटिस में देखेंगे तो पाँच नंबर पर आपको दिखाई देगा submission of online application admission for MPhil course 2020 और 21, क्लिक here for detail. यहाँ पर क्लिक करने पे आपके सामने डिटेल खुल के आ जाती है। Last date of submission online form ये है सात एक दो हज़ार इक्कीस तक आप यहाँ पे फॉर्म सबमिट कर सकते हैं और सारी डिटेल आपको यहाँ बताई गई है। इस लिंक पर क्लिक करके आप सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं। साथ ही यहाँ पे अगर आप क्लिक करें तो Eligibility क्राइटेरिया दिख जाएगा, सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ से पता कर सकते हैं, how to apply यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं बहुत डिटेल में नहीं जाने वाला हूँ, मैं बस केवल आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। अगर आपको अप्लाई करना है तो अप्लाई करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से लिंक ओपन करके आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। Eligibility क्राइटेरिया का इस तरह का आपका सामने पेज खुल जाएगा, इसमें आप पूरा क्राइटेरिया पढ़ सकते हैं और फिर सिलेक्शन प्रोसीजर आपका यहाँ पे मिल जाएगा आपको MPhil कोर्स के लिए किस प्रकार से सिलेक्शन होगा। और फिर how to apply जो वहाँ पे हमने अभी आपको दिखाया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वो पेज खुला हुआ है और यहाँ पे सब कुछ बताया गया है, कहाँ आपको क्या भरना है, नेम भरना है, एड्रेस भरना है, कैसे भरना है, सारी डिटेल आपको select your year of birth, select college और फिर आप नीचे जाएंगे तो फाइनली आपको एक लॉगिन आईडी भी मिल जाएगी जब आप अप्लाई कर देंगे और वहाँ से आप लॉगिन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें पहले से ही बताई गई हैं, बस आपको केवल इन सभी नोटिस को पढ़ लेना है। लास्ट में आपको एक लिंक दिख रहा है, click here for apply online registration. आप यहाँ पर क्लिक करके Jadavpur University में MPhil के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अप्लाई करने से पहले आप दिए गए सारे नोटिस को ठीक प्रकार से पढ़ लीजिए। अगला विश्वविद्यालय है कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय। हम इस समय कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं important date PhD course for academic session 2020-21 third entrance test. आप यहाँ पे देख सकते हैं submission of online application form ये आपका तेईस बारह से शुरू हो रहा है। फिर जो लास्ट डेट आपकी है दो एक दो हज़ार इक्कीस तक इसकी लास्ट डेट है। दो जनवरी तक आप यहाँ पे फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। सबमिशन फ़ी आपकी देखिए दो हज़ार रुपये रखी गई है, जिसे आप चार तक जमा कर सकते हैं। नीचे आप Ordinance पर क्लिक करके Ordinance चेक कर सकते हैं कि किस प्रकार से एडमिशन होगा, फ़ी स्ट्रक्चर देख सकते हैं और सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं। तो कुछ चीज़ें हमने खोल ली हैं। यहाँ पे आप सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय का। अगर आप यहाँ पे देखें तो डिपार्टमेंट ऑफ हिंदी में हिंदी के अंतर्गत आप देखें जीरो सीटें हैं।
जियो फिजिक्स में आप देखें तो ग्यारह सीट है, इलेक्ट्रॉनिक साइंस में अट्ठारह सीटें हैं, बॉटनी में जीरो, केमिस्ट्री में एक, ज्योग्राफी में एक सीट है, department of computer science and application में आप एक सीटें हैं। यहाँ पे बहुत सारी डिटेल यहाँ पे पहले से ही बताई गई है। देखिए आप जूलॉजी में हैं दो सीटें हैं और M tech M tech electrical इत्यादि में आप देखें तो सोलह सीटें हैं। ये सारा लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप यहाँ से पढ़ के पूरी डिटेल को जान सकते हैं। अलग अलग विषयों में अलग अलग सीट दी गई है, यहाँ पे आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं पीएचडी Ordinance पर। तो देखिए यहाँ पे kuk university का पीएचडी Ordinance है, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय का Ordinance है जो कि दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए। यहाँ पे Eligibility आपको बताई गई है कि पचपन प्रतिशत मार्क आपके कम से कम होने चाहिए। कुछ लोगों को यहाँ पे छूट मिल जाएगी अगर आप एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं या फिर डिफरेंटली एबल्ड हैं तो आपको पाँच प्रतिशत मार्क की छूट मिल जाएगी। और आप पूरा नोटिस पढ़ सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे सिलेक्शन का देखिए प्रोसीजर दो प्रकार से होता है। एक तो जो जे आर एफ हैं, नेट हैं, टीचर फेलोशिप होल्डर हैं, उनको एंट्रेंस एग्जाम से छूट मिल जाती है, और दूसरा वो प्रोसीजर जिसमें एंट्रेंस एग्जाम आपको देना होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एडमिशन अंडर एग्जेम्प्टेड कैटेगरी दिया हुआ है, पूरी डिटेल यहाँ पे समझाई गई है, आप इसे पढ़कर अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं सब कुछ शार्ट में ही बताने वाला हूँ, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन सारी चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फिर आप यहाँ पे फ़ी स्ट्रक्चर देख लीजिए, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है Phd course वर्क के लिए। फिर देखिए आप इनरोलमेंट फ़ी जो है पच्चीस सौ रुपये है, और फिर एक और चार्ज है इस्टेब्लिशमेंट चार्ज जो आपका एक हज़ार रुपये है, माइग्रेशन फ़ी है पच्चीस सौ रुपये, Phd course वर्क की जो फ़ी है ये दस हज़ार रुपये है, मेन फ़ी यही होती है पीएचडी में। फिर आपकी एनुअल फ़ी जो रिसर्च की है ये पाँच हज़ार रुपये है। फिर annual fee for research program for subject involving using of laboratory chemicals computers, जहाँ पे आप इक्विपमेंट यूज करते हैं, आप साइंस से हैं, जहाँ पे आप केमिकल्स यूज करेंगे लेबोरेटरी में तो पंद्रह हज़ार रुपये और लग जाएंगे। Annual fee for pharmaceutical science, इसके लिए अस्सी हज़ार रुपये है। ये क्योंकि मेडिकल की है इसलिए इसमें काफ़ी ज़्यादा रिसर्च और लेबोरेटरी का यूज आपको करना होता है, बहुत सारे केमिकल भी यूज करने होते हैं और इसमें काफ़ी डिटेल में जाना होता है, तरह तरह की मशीनें यूज़ करनी होती हैं, इसलिए इसकी फ़ीस जो है आपकी अस्सी हज़ार रुपये हो जाती है। लेट फ़ी आपकी सौ रुपये लग जाएगी, और फिर अगर दो महीने से ज़्यादा, अगर फिर छः महीने से ज़्यादा लेट होता है तो फिर दो सौ रुपये। इवैल्यूएशन फ़ी आपकी जो है बारह हज़ार रुपये लग जाएगी जब आप थीसिस को सबमिट करेंगे। तो ये सारी डिटेल आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप लिंक को ओपन करके सारी डिटेल पढ़ सकते हैं। अगली यूनिवर्सिटी जो है वो है panjabi university पटियाला। देखिए पंजाब यूनिवर्सिटी अलग है, panjabi university अलग है। तो हम हैं panjabi university की वेबसाइट पर, पटियाला में है ये। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पंजाबी भाषा में भी लिखा हुआ है और अंग्रेजी में लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जब आप एडमिशन नोटिस पर क्लिक करेंगे या फिर एडमिशन 2020 पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने डिटेल आ जाएगी। देखिए कौन सा एडमिशन इस टाइम चालू हो रहा है, तो important date regarding MPhil PhD entrance, यहाँ पर भी देखिए एमफिल और पीएचडी के लिए एडमिशन स्टार्ट हो रहा है। लास्ट डेट जो है फॉर्म को फिल करने की वो है इकतीस दिसंबर 2020 तक। डाउनलोड एडमिट कार्ड एक जनवरी तक। इंट्रेंस टेस्ट आपको हो जाएगा पाँच जनवरी 2021 को। रिजल्ट आपका आ जाएगा पंद्रह जनवरी 2021 को। इंटरव्यू और काउंसलिंग होगी बाईस जनवरी 2021 को। अभी यहाँ पे अगर आपको अप्लाई करना है तो नीचे दिया गया लिंक है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत सारी डिटेल अगर आप नीचे जाएंगे तो आपको मिल जाएगी। इसमें जैसे ही हमने क्लिक किया है रजिस्टर नाउ पर तो आप देख सकते हैं न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन का फॉर्म आ गया है। यहाँ पे सेलेक्ट कोर्स, यहाँ पे देखिए MPhil PhD form number चौदह यहाँ पे लिखा हुआ है। इसको सेलेक्ट करके आप फिर यहाँ पे जो भी डिटेल पूछी गई है, कैटेगरी आपकी, नेम, फादर नेम, जेंडर इत्यादि भर करके आप यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं और सारी डिटेल आपको वेबसाइट पर जाने पर मिल जाएगी। वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब सबसे पहले तो हम पहले पेज पे आ जाते हैं जहाँ से हमने शुरू किया था। तो यहाँ पे एक लिंक है जिस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल मिलेगी। यहाँ पे एक लिंक है कंप्लीट कोर्स इन्फॉर्मेशन, तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो हम इस पेज पर आ जाएंगे जो पेज हमारे सामने खुला हुआ है। यहाँ पर बहुत सारे फॉर्म हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म वन से स्टार्ट हो रहा है और लास्ट तक गया है। तो PhD MPhil का जो फॉर्म नंबर है वो है चौदह। तो जैसे ही आप चौदह नंबर पहुँचेंगे तो यहाँ पे आपको फुल डिटेल दिखाई देगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं S C S T candidate का जो रजिस्ट्रेशन फ़ी है, फ़ीस है जो यहाँ पे अप्लाई करने की चौदह सौ रुपये है। और लेट फ़ी अगर आप लेट कर जाते हैं इकतीस के बाद अगर आप अप्लाई करते हैं तो फिर आपको उनतीस सौ रुपये की फ़ीस देनी होगी। जनरल और अदर कैंडिडेट के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दो हज़ार रुपये की फ़ीस है। और अगर आप इकतीस बारह दो हज़ार बीस के बाद यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको पैंतीस सौ रुपये की फ़ीस देनी होगी। काफ़ी हाई फ़ीस रखी गई है। और यहाँ पे रजिस्टर नाउ पर क्लिक करके आप डायरेक्टली रजिस्टर भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने सारी चीज़ें बता दी हैं, जो चीज़ें यहाँ पे हमने बताई हैं उन सबका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जो कि बहुत ही ज़्यादा पीएचडी आजकल आ गई है, बहुत ही ज़्यादा जगहों से एडमिशन के फॉर्म आ गए हैं, इसलिए सारे वीडियो के डिटेल में जाना संभव नहीं है, इसलिए हमने इसे शॉर्ट में बता दिया है। तो ऐसे ही वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें।